Hello dear students, today we will do practice of E and E ये छोटी E है और ये बड़ी E है छोटी में क्या होता है? पूच छोटी होती है और बड़ी में इसकी पूच बड़ी होती है So let's start how to write छोटी E और उसके साथ क्या बोलना है? E I इमारत नो E और क्या बोलते हैं, दूसरा शब्द? E E अड़नो E ओके? सो दोनों में से कोई एक बोल सकती है E Iमारत नो E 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 फिर बड़ी में क्या बोलेंगे इस नो इश्वर नो फिर दुबारा छोटी आई तो क्या बोलेंगे इस नो फिर दुबारा छो इस नो इश्वर नो अगेन छोटी तो क्या बोलेंगे इड और इमारत इड मारत अंतल बाली इड आंतल इड सना आपको भी लिखना है चोटी में क्या होता है उसकी पूच चोटी होती है और बड़ी में उसकी पूच बड़ी होती है So dear students, you also write down in your notebook two times Okay